जब तक आवश्यकता होती है तब तक रिश्ते गहरे लगते हैं, किंतु आवश्यकता समाप्त होने होते ही अपनापन भी समाप्त हो जाता है। ये एक कड़वी सच्चाई आजकल के संबंधों की है। मानवीय संबंधों की वास्तविकता यही है कि व्यक्ति को जब तक आवश्यकता होती है वह हमारे साथ घनिष्ठ और निकट संबंध बनाए रखता है, लेकिन जिस दिन आपकी आव, उसकी आवश्यकता समाप्त हुई, उसका हमारे प्रति अपनापन और स्नेह धीरे धीरे समाप्त हो जाता है। इसीलिए कई बार संबंध केवल स्वार्थ और आवश्यकताओं पर आधारित होते हैं, उन्हें हमें पहचानना होगा। ऐसे संबंध बनाने की अपेक्षा आपका अकेले रहना ही ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये संबंध हमें केवल चोट ही पहुंचाएंगे। मतलब मतलब परस्ती वाले संबंध कभी भी लंबे नहीं चलते। इसीलिए अगर हजारों की जगह एक ही रिश्ता क्यों ना हो, परंतु वो रिश्ता, वह संबंध प्योर और सच्चाई के साथ आगे बढ़ा हुआ होना चाहिए। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 1 दिसंबर रविवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। तो मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि आज है, जो कि प्रातःकाल ग्यारह बज के पचास मिनट तक रहेगी। उसके बाद प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। अनुराधा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि दोपहर दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज वृश्चिक राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। सुकर्मा योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बज के तीस मिनट से सायं छह बजे तक रहेगा। दिशा शूलात पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और आज आते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज मैं आपको बताऊंगी कि राशि के अनुसार आपको अब कौन सा तिलक अपने माथे पर लगाना चाहिए जिससे आपको अपनी नौकरी में सफलता प्राप्त हो सके। तो इन उपायों को जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन यात्राएं आपके जीवन में अधिक रहेगी, परंतु यात्रा पर जाते समय अपने इष्ट देव का ध्यान करके जरूर निकलें। आज के दिन अचानक धन लाभ के भी योग आपके जीवन में बनते हुए दिखाई देंगे। वहीं आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होने से आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। मेष राशि के जातकों को लाल चंदन और कुमकुम का तिलक लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा तीन।
अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके काम में आपको बड़ी सफलता दिलवाएगा। आपकी जीवन में आ रही समस्याएं दूर होगी, यात्राएं सुगम रहेगी, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, लव रिलेशनशिप की प्रॉब्लम आज के दिन सॉल्व हो जाएगी। आज के दिन आपको मन चाहा लाइफ पार्टनर भी प्राप्त होगा। इस राशि के जातकों को सफेद चंदन का तिलक अपने माथे पर लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन सोच समझकर निर्णय लें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। आज के दिन जो भी कार्य आप करेंगे उससे पहले योजनाबद्ध तरीके से उसको ऑर्गेनाइज वे में स्टार्ट करें, उसकी योजना बनाएं और उसके बाद उस कार्य की शुरुआत करें। आज के दिन शत्रु पक्ष आप पर हावी हो सकता है, इसलिए अपने शत्रुओं से सावधान रहें। ननियाल पक्ष से आपको आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। मिथुन राशि के जातकों को अष्टगंध का तिलक अपने माथे पर लगाना शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन करियर में आ रही दिक्कतों को दूर कर देगा। आज के दिन आपकी इच्छाएं पूरी होगी, आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। आज के दिन अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई में कोई समस्या है तो मित्रों के सहयोग से आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। इस राशि के जातकों को सफेद चंदन का तिलक लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन सोच समझकर निर्णय लें। कोई भी निर्णय जल्दबाजी में लेने से बचें। आज के दिन आर्थिक स्थिति थोड़ी सी फ्लक्चुएशन से भरी दिखाई देगी, इसलिए अपने आर्थिक पक्ष को ध्यान में रखकर अपने जीवन में स्ट्रैटेजी बनाते हुए आगे बढ़ें। आज के दिन कोई भी कार्य ऐसा ना करें जिससे आपके अपनों का मन आहत हो जाए। सिंह राशि वाले जातकों को लाल रंग का तिलक लगाना शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपके बल और पराक्रम में वृद्धि होगी। भाई बहनों का सहयोग मिलेगा। आज के दिन आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होने से आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। आज के दिन अचानक धन लाभ के भी योग बनेंगे। कन्या राशि के जातकों को रक्त चंदन का तिलक अपने माथे पर लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन सोच समझकर निर्णय लें। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। आज के दिन आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होने से आपकी प्रसन्नता में वृद्धि होगी। आज के दिन वर्क प्लेस पर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर कुछ भी कड़वी बातें अपने स्टाफ को नहीं करनी चाहिए, वरना स्टाफ की समस्या उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन ध्यान देकर गुप्त तरीके से अपने कार्यों को करें। इस राशि के जातकों को सफेद चंदन का तिलक अपने माथे पर लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजंटा, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आप जो भी कार्य अपने हाथ में लेंगे उस कार्य में आप निश्चित तौर पर सफलता प्राप्त करेंगे। आज के दिन आपकी इच्छाएं पूरी होगी। आज के दिन आप अपने घर के बड़ों का मार्गदर्शन प्राप्त कर अपनी बड़ी समस्याओं को दूर कर देंगे। आज के दिन धार्मिक नॉवेल्स में आपकी रुचि बढ़ेगी। वृश्चिक राशि के जातकों को लाल सिंदूर का तिलक अपने माथे पर लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा नियंत्रित करके अपने जीवन में आगे बढ़ने का प्रयास करें। किसी भी कार्य को जल्दबाजी में न करें। आज के दिन जो भी कार्य आप अपने हाथ में लेंगे उसमें आपको निश्चित तौर पर सफलता प्राप्त होगी। आज के दिन आपको रिश्वत लेने से बचना होगा। आपको पीले चंदन और हल्दी का तिलक लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन अचानक धन लाभ की परिस्थितियों को बढ़ाएगा। वहीं आज के दिन आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। लेवल और सर्कल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। वीआईपीज आपके सर्कल में जुड़ेंगे। बड़े भाई बहनों का सहयोग मिलेगा। घर में गेट टुगेदर के प्रोग्राम्स होंगे। इस राशि के जातकों को धूप बत्ती की राख का तिलक अपने माथे पर लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कुंभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव रहने वाला है। आपके काम में आ रही दिक्कतें दूर हो जाएगी। आपको आज के दिन कोई बड़ी सफलता प्राप्त होगी। आज के दिन आपको अपने पिता का मार्गदर्शन प्राप्त होगा, जिससे आप किसी बड़ी समस्या का हल जल्द ही ढूंढ लेंगे। आज के दिन अगर आपका कोई रिजल्ट आना है तो वो रिजल्ट आपके लिए पॉजिटिव जाएगा। कुंभ राशि के जातकों को काजल का तिलक लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। आपके काम फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आपकी इच्छाएं पूरी होगी। आपके, आपको आज के दिन कोई बड़ी सफलता प्राप्त होगी। धार्मिक स्थल की यात्रा आज के दिन आपके द्वारा की जा सकती है। इस राशि के जातकों को पीले रंग का तिलक लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा आसमानी, शुभ अंक रहेगा तीन। तो यह है 1 दिसंबर रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें: 8955658362।